वंदे मातरम। शहीद तेरी मौत है इस वतन की जिंदगी, तेरे लहू से जाग उठी इस चमन की जिंदगी। मुझे मुझे बड़ा अजीब लग रहा है कि मुझे इतनी महान शख्सियतें सामने बैठी हों, हमारे बुजुर्ग, हमारे पिता समान और जनरल वीके सिंह साहब, जिन्होंने वो इकहत्तर की जंग से लेके आज तक का उनका सफर राष्ट्र के लिए रहा, मातृभूमि की सीमाओं की रक्षा के लिए रहा। हम इनके सामने क्या हैं? हम तो कुछ भी नहीं इनके सामने। ये तो उस वक्त जब कड़क गर्मी कड़क सर्दी होती थी, जब जवान के बंदूक पकड़नी और उन बर्फों पे मातृभूमि की सीमाओं की रक्षा करते हुए हमारे जवान बर्फों में समाधि ले लेते थे और सामने मातृभूमि की सीमाओं की रक्षा करते हुए जब हाथ भी काम नहीं करते थे, पर जब गोली पे उंगल जाती थी, उनकी टाइगर पे उंगल जाती थी, वो हमेशा मातृभूमि के लिए तैयार रहती थी। ये उस फौज के जर्नैल रहे हैं वीके सिंह साहब। हम तो एयर कंडीशन कमरों में घूमने वाले, हम इनके सामने क्या हैं? मुझे महसूस हो रहा है कि ये जिन्होंने भी ऑर्गेनाइज किया है ऐसा नहीं करना चाहिए था। मैं बहुत छोटा व्यक्ति हूं। सबसे बड़ी बात, जिस दिन हिंदुस्तान का हर व्यक्ति किसी धर्म और मजहब का हो, यह समझ लेगा प्रथम राष्ट्र, सबसे पहले भारत मां, तो फिर कोई देश मातृभूमि को कोई कमजोर नहीं कर सकता। हमारा राष्ट्र कब कमजोर होता है? जब इस मातृभूमि की मिट्टी में रहने वाले, यहां पे जन्म लेने वाले, जब को कहता है मैं वंदे मातरम नहीं बोलूंगा, मैं भारत मां की जय नहीं बोलूंगा, तब पीड़ा होती है। वंदे मातरम और बड़े-बड़े चैनलों के लोग, ये बच्चे वंदे मातरम बोलने वाले किस तरीके से छोटे-छोटे बच्चे, इनको कोई नहीं दिखाता है।